ज्योतिष में किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली के प्रथम भाव में बृहस्पति और शनि दोनों के होने से क्या प्रभाव होते हैं? वैदिक ज्योतिष में प्रथम भाव या लग्न स्वयं व्यक्तित्व और शारीरिक बनावट का प्रतिनिधित्व करता है। जब बृहस्पति और शनि दोनों इस भाव में होते हैं तो उनकी संयुक्त ऊर्जा व्यक्ति पर एक अनूठा और जटिल प्रभाव पैदा करती है। बुद्धि, विस्तार और सौभाग्य का ग्रह बृहस्पति सकारात्मक दृष्टिकोण, एक मजबूत नैतिक दिशा और विकास और सीखने की इच्छा प्रदान करता है। पहले भाव में बृहस्पति वाले लोग अक्सर आशावादी, उदार और आध्यात्मिक रूप से इच्छुक होते हैं। दूसरी ओर शनि अनुशासन, जिम्मेदारी और संरचना का ग्रह है। पहले भाव में इसकी उपस्थिति एक गंभीर, मेहनती स्वभाव, कर्तव्य की भावना और दीर्घकालिक लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित कर सकती है। शनि का प्रभाव अधिक आरक्षित या सतर्क व्यक्तित्व के रूप में भी प्रकट हो सकता है। इन दो शक्तिशाली ग्रहों का संयोजन एक संतुलित व्यक्ति बना सकता है जो आदर्शवादी और यथार्थवादी दोनों है। ऐसे व्यक्ति में अपनी उम्र से परे ज्ञान और परिपक्वता की गहरी समझ हो सकती है। वे अनुशासित होने के साथ साथ नए विचारों के लिए खुले भी होते हैं, व्यवहारिकता को दार्शनिक अंतर्दृष्टि के साथ मिलाते हैं। हालांकि इस शक्तिशाली संयोजन का लाभ उठाने की कुंजी बृहस्पति की विस्तारवादी प्रवृत्तियों को शनि की प्रतिबंधात्मक प्रकृति के साथ संतुलित करने में निहित है। यदि यह अच्छी तरह से देखा जाए तो ये जबरदस्त व्यक्तिगत विकास और सफलता की ओर ले जा सकता है। यदि नहीं तो यह आशावाद और निराशावाद के बीच आंतरिक संघर्ष का कारण बन सकता है। अंततः पहले घर में बृहस्पति और शनि दोनों का होना एक शक्तिशाली विन्यास हो सकता है, जो व्यक्ति के चरित्र में ज्ञान, अनुशासन और लचीलेपन के मिश्रण को बढ़ावा देता है।